नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका क्रिकर्ण मूट के नहीं वीडियो में और आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ पाकिस्तान वसे स्री लंका के हाइलाइट मैश के बारे में दोस्तो वंडे विश्व कप में स्री लंका की खिलाफ पाकिस्तान ने जीत का सिलसिला कायम रखा है क्योंकि पार्क टेम कभी भी विश्व कप में स्री लंका की खिलाफ नहीं आ रही है वहीं दोस्तो हैतराबाद में खेले गए मुकाबले में अभी पाकिस्तान ने ये रिकॉर्ड बनाया रखा लगनों का पीछा करते हुए मुहमत रिजवान और अब्दुला सारीफ न दोस्तो शत्किया पारी खेली जिसकी बतलत दोस्तो पाकिस्तान ने विश्व कप में सबसे बड़ा टार्गेट 345 पे 4 विगट का चेज किया और वहीं दोस्तो रिजवान ने 9 चौके और 3 चको की मदद से 134 जब की पीक ने 10 चौके और 3 चके लगाकर 113 रन नाया महीं स्रिलेंका के लिए मदद संका ने दो विगट लिए और हैदराबाद के राजीव गांदे इंटरनेशनल प्रिकेट स्टेडियम में दोस्तो स्रिलेंका ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 50 ओवर में 9 विगट और 344 रन बोर्ट पर टंगाए इसके बाद दोस्तो टीम के लिए कुसल मेंडिस और सदीरा समारा विक्रमा ने सतक जड़ा हलाकि दोस्तो उनका सतक टीम जीत नहीं दिरा सका महीं दोस्तो लक्स का पीछा करने उत्री पाकिस्तान टीम शुरुआत में लड़कडा गई और दोस्तो टीम ने चौते ओवर में पहला विक्ट इमाम उनका 12 रनों पे और आट वे ओवर में कप्तान बाबर आजम का 10 रनों के दूरूप में दूसरा विक्ट गवा दिया और जल्दी दो विक्ट गिर जाने के बाद बड़े लक्स का पीछा कर रही पाकिस्तान मैस से काफी बीचे हो गई उसके बाद दोस्तो जल्दी से दो विक्ट गिर जाने के बाद ओपनर अब्दिल्ला शरीफ और नमबर चार पर उत्रे मौमद रिजवान ने पारी को समाला और काफी आगया तक ले गई तीसरे विक्ट के लिए 176 गेंदों में 156 नंकी सांदर साजियारी करी उसके बाद दोस्तो पाकिस्तान ने तीसरा विक्ट 213 रनों के स्कोर पर अब्दिल्ला शरीफ के रूप में गवाया हलाकि जब तक पाकिस्तान की पारी काफी हद तक समल चुकी थी इसके बाद दोस्तो नंबर पाच पर बैटिंग के लिए उत्रे शाहुत सकील ने 30 गेंदों में 24 की मदद से 31 रनों में 45 वी ओवर की तीसरी गेंद पर आउट हो गए और उन्हें श्रिलंका स्पिनर महिस्तिक्षणा ने चलता किया फिर दोस्तो नंबर 6 पर उत्रे इफ्तिकार एहमद ने 22 रनों का योगदान दिया वही इस दौरान मुहमद रिजवान दूसरे एंड पर खड़े और अन्तमेन नाबाद लट जिसके बाद दोस्तो पाकिस्तान की जीत हो गई तो दोस्तो यह रही करक्रिमूट की तरफ से पाकिस्तान और स्री लंका की हाइलाइट वीडियो वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब परना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद